आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU की तरफ से जारी किए गए एक नए नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें IGNOU के प्रोग्राम्स में बदलाव किया गया है, कुछ चेंजेस किए गए हैं उनके सिस्टम में। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि IGNOU से रिलेटेड सभी तरीके की जानकारी आपको मेरे चैनल पर जरूर मिलती है। वीडियो की शुरुआत करते हैं और ये जो नोटिफिकेशन है उसका सब्जेक्ट है multiple entry and multiple exit facility for IGNOU programs, और ये जुलाई 2022 से ही यानी कि इसी सेशन से चालू हो रही है, यानी कि मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट फैसिलिटी जो है IGNOU के प्रोग्राम्स में अब दी जाएगी, वो भी इसी सेशन से। आगे क्या लिखा हुआ है, based on the recommendations of the committee constituted on the behest of the decision of the academic council, यानी कि अकेडमिक काउंसिल जो कि 13 जून 2022 को हुआ था, उसमें मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड करवाई गई है BA general, BCom general, BSc general और बीसीए प्रोग्राम के स्टूडेंट्स को, जो कि दो जुलाई 2022 से ही चालू हो जाएगी। सबसे पहले देखते हैं कि इसमें किस तरीके से लेवल है। अंडर ग्रेजुएट का सर्टिफिकेट आपको कब मिलेगा। यहाँ पर मल्टीपल एग्जिट की बात हो रही है, यानी कि आप एक प्रोग्राम में एडमिशन लेते हैं, मान लीजिए बीए जनरल में आपने एडमिशन ले लिया, तो उसके बाद आपको सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या डिग्री कब मिलेगी, उसके क्या पॉइंट्स होंगे, क्या लेवल होंगे, उनके ऊपर बात की जा रही है यहाँ पर। तो आपको अंडर ग्रेजुएट का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। कब आप उसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे, जब आप एक साल कंप्लीट कर देंगे 40 से 44 क्रेडिट का, यानी कि 40 से 44 क्रेडिट आप एक साल के अंदर, यानी कि दो सेमेस्टर के अंदर आप लेंगे। तो इवन आप पहले साल के बाद अगर ये प्रोग्राम को छोड़ देते हैं, बीए जनरल को कहते हैं कि अब मैं नहीं करूँगा, तब भी आपको एक साल का सर्टिफिकेट मिलेगा। पहले ऐसा नहीं होता था। आप जानते हैं कि अगर आपने डिग्री COURSE छोड़ दिया तो आपके वो एक साल जो पिछला आपने पढ़ा है वो भी बर्बाद हो जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। BA general, BCom general, BSc general और बीसीए के लिए अभी ये IGNOU के अंदर शुरू किया गया है। आगे अगर और के लिए भी किया जाएगा तो उसकी भी जानकारी हमको मिलेगी। अगर आप एक साल के अंदर उस COURSE को छोड़ देते हैं तो आपको अंडर ग्रेजुएट का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अगर आप दो साल कंप्लीट करने के बाद, यानी कि 80 से 88 क्रेडिट जो है उसको कंप्लीट करने के बाद अगर आप COURSE को छोड़ते हैं, एग्जिट कर देते हैं, तो आपको डिप्लोमा दिया जाएगा, दो साल का डिप्लोमा दिया जाएगा, यानी कि आपके दो साल वो वेस्ट नहीं होंगे और आपको उन दो साल का डिप्लोमा दे दिया जाएगा। अगर आप अपने तीन साल पूरे कर लेते हैं, जो कि तीन साल का ही COURSE होता है, तो आपको डिग्री जो प्रॉपर मिलती है वही मिलेगी और उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा। तो ये आप आपके लिए अच्छा होगा कि आप पहले साल में भी इवन अगर अपना COURSE छोड़ते हैं तो, तो आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। दूसरे साल के बाद अगर आप अपना COURSE कंप्लीट नहीं करते हैं तो आपको डिप्लोमा मिल जाएगा और तीन साल पूरे करते हैं तो आपको डिग्री मिल जाएगी। तो ये इसमें बताया गया है, इसमें पूरी डिटेल गाइडलाइन जो है वो एनेक्सर वन में दी गई है, जो कि इसी के साथ लगा हुआ है, अटैच्ड है।
जहाँ पर लिखा हुआ है guideline for multiple entry multiple exit facility in IGNOU programs. देखते हैं कि इसमें क्या क्या है। सबसे पहले तो लिस्ट ऑफ प्रोग्राम बता रखा है कि कौन कौन से प्रोग्राम के लिए इस समय IGNOU के अंदर ये फैसिलिटी दी जा रही है। तो वो है BA general, BCom general, BSc general और बीसीए। आगे इसमें और प्रोग्राम ऐड किए जाते हैं या फिर नहीं, जैसी भी होगी मैं जानकारी आपको लगातार इसमें अपडेट करता रहूँगा। तो IGNOU स्टूडेंट्स के लिए पहले बात की जा रही है मल्टीपल एग्जिट के बारे में कि किस तरीके से आप बाहर निकल सकते हैं। आप जानते हैं एग्जिट का मतलब बाहर निकलना होता है और एंट्री का मतलब अंदर लेना, अंदर आना होता है। मतलब एंट्री यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि प्रोग्राम के अंदर आप आते हैं, एग्जिट का मतलब प्रोग्राम के अंदर आप हैं और वहाँ पर से बाहर जाना चाहते हैं। ठीक, तो सबसे पहले एग्जिट जो करना चाहते हैं वो स्टूडेंट, उनके लिए गाइडलाइंस बताई जा रही हैं। अंडर ग्रेजुएट सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा अगर आप एक साल के बाद एग्जिट करते हैं, चालीस से चवालीस क्रेडिट होने चाहिए आपके एक साल के अंदर। And under graduate degree diploma will be awarded, और आपको डिप्लोमा दिया जाएगा अगर आपने 80 से 88 क्रेडिट जो है वो कंप्लीट कर दिए दो साल में। ठीक, तो ये आपको इस तरीके से सर्टिफिकेट और डिप्लोमा दिया जाएगा। उसके बाद है a certificate on such an exit will be awarded to a student on demand for which a specific request will be made by him her prescribed fee will be paid by the student. आपको एक डिमांड करनी होगी, एक एप्लीकेशन वगैरह लिखनी होगी, जिसके बाद आपको ये मिल जाएगा और उसकी थोड़ी बहुत जो फीस होगी वो आपको पे करनी होगी। उसके बाद मल्टीपल एंट्री के बारे में बताया जा रहा है कि अभी तक तो हमने बात की है वो एग्जिट के बारे में ही बात की है कि हम एक साल बाद निकल जाएंगे या दो साल के बाद निकल जाएंगे तो हमें सर्टिफिकेट या डिप्लोमा मिलेगा। अब हम एंट्री कैसे करेंगे तो उसके बारे में भी बताया जा रहा है। Such student will be allowed entry of the program within a period of six years of admission of the program, यानी कि आप छः साल के अंदर आपका, आप जानते हैं कि IGNOU के अंदर एडमिशन की वैलिडिटी छः साल की होती है एक डिग्री COURSE में, अंडर ग्रेजुएट डिग्री COURSE में, तो उसके अंदर उस छः साल के अंदर आप कभी भी चाहें तो वापस एंट्री भी कर सकते हैं। यानी कि अगर आप मान लीजिए एक साल आपने किया, सर्टिफिकेट ले लिया, उसके बाद दो साल तक आपने कुछ और किया, जो भी किया, उसके बाद आपको लगता है कि नहीं मुझे अपना प्रोग्राम वापस कंप्लीट कर देना चाहिए, तो आप चाहे तो दोबारा एंट्री ले सकते हैं। ठीक, applicants who have successfully completed certificate, यानी कि दो सेमेस्टर कंप्लीट किए हुए जिनको सर्टिफिकेट मिल चुका है, उनको लेटरल एंट्री सीधा सेकंड ईयर में दे दी जाएगी, यानी कि सीधा सेकंड ईयर में उनका एडमिशन कर दिया जाएगा, वो एक साल भी वेस्ट नहीं होगा और सीधा सेकंड ईयर में आपको एंट्री मिल जाएगी। उसके बाद बोला गया है applicants who have successfully completed under graduate diploma, जिन्होंने अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा का मतलब है दो साल कंप्लीट किया हुआ है, तो उनको थर्ड ईयर में एंट्री मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा और आगे बताया गया है जिसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। The applicants will be required to submit the copy of grade card and certificate for this purpose. आपको इसके लिए अपना जो grade card और सर्टिफिकेट मिला होगा उसको जमा करना होगा। Credit of the under graduate certificate diploma will be transferred into under graduate diploma degree. आपके जो है क्रेडिट ट्रांसफर कर दिए जाएंगे, जो भी आपको पहले मिले थे वो आपके प्रोग्राम के साथ आपको ट्रांसफर कर दिए जाएंगे क्रेडिट, यानी कि वो वेस्ट नहीं होंगे।
अगर आप सेकेंड ईयर में लेटरल एंट्री ले रहे हैं तो आपको चार साल मिलेंगे उसके बाद अपना अंडर ग्रेजुएट डिग्री पूरा करने के लिए दो साल, यानी कि सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, और उनमें दो साल एक्स्ट्रा मिलेंगे आपको कि इन चार साल के अंदर अब आप अपना COURSE कंप्लीट कर लीजिए। ठीक, अगर कोई थर्ड साल में एंट्री लेना चाहता है, तीसरे साल में एंट्री लेना चाहता है, तो उसको दो साल दिए जाएंगे, वन प्लस वन, यानी कि थर्ड ईयर करने के लिए एक साल और एक साल एक्स्ट्रा के अगर किसी सब्जेक्ट वगैरह में फेल हो गया तो एक साल और दिया जा रहा है। ठीक, यहाँ पर लेकिन उनके बारे में बात हो रही है जो कि IGNOU के स्टूडेंट है। ठीक, जो IGNOU के ही स्टूडेंट है, मान लीजिए IGNOU में ही फर्स्ट ईयर में आपने, आ, आपने बी ए जनरल में एडमिशन लिया, फर्स्ट ईयर कंप्लीट करते हैं आप, और फर्स्ट ईयर कंप्लीट करने के बाद आपको लगता है कि मैं अपना सर्टिफिकेट ले लेता हूँ और कुछ और करना शुरू कर देते हैं। दो साल बाद आपको लगता है कि अब मैं वापस उसी बी ए जनरल में करना चाहता हूँ, तो आपको एंट्री दे दी जाएगी और आप सीधा सेकंड ईयर में चले जाएंगे और आपको चार साल का मौका दिया जाएगा कि चार साल के अंदर आप बच-, बचे हुआ सेकंड ईयर और थर्ड ईयर कंप्लीट कर दीजिए और आपको डिग्री मिल जाएगी। ठीक, इसके अलावा अलग से गाइडलाइंस इसके ऊपर भी दी गई है कि जो IGNOU स्टूडेंट नहीं है और वो करना चाहते हैं तो तब क्या होगा। Maximum period for completion of the degree program will be specified as per UGC norm, यानी कि मैक्सिमम जो पीरियड है कंप्लीशन का वो यूजीसी की तरफ से बनाया गया है। यूजीसी जो भी डिसाइड करेगा यूजीसी की गाइडलाइंस ये मानेंगे। उसके बाद आगे लिखा हुआ है applicants not fulfilling the above requirement will be governed by the extant rule of credit transfer of IGNOU. अगर कोई जो यूजीसी की तरफ का नॉर्म है वो पूरा नहीं किया जाता, multiple entry multiple exit facility वाला, तो उसके बाद फिर जो IGNOU का रूल है क्रेडिट ट्रांसफ़र वाला वो अप्लाई होगा और उसके हिसाब से आपका एडमिशन वगैरह जो भी होगा वो दिया जाएगा। ठीक, क्रेडिट आपके अगर आपने स्वयं के जरिए अर्न किए हैं तो वो भी क्रेडिट ट्रांसफ़र रूल के जरिए दिए जाएंगे। Applicant seeking entry seeking admission through lateral entry to a program will be given a separate enrolment number, आपको सेपरेट एनरोलमेंट नंबर दिया जाएगा, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और जो रजिस्ट्रेशन फी जो है वो भी लगेगी आपकी। अब है multiple entry for student coming from other institution, ऐसे स्टूडेंट जो कि एंट्री लेना चाहते हैं लेकिन अदर इंस्टीट्यूशन से आए हुए हैं, यानी कि आपने फर्स्ट ईयर मान लीजिए किसी और यूनिवर्सिटी से कंप्लीट किया, लेकिन सेकेंड ईयर या फिर थर्ड ईयर आप कंप्लीट करना चाहते हैं IGNOU से, तो तब उसके लिए आप गाइडलाइंस बताई जा रही हैं। उसके लिए क्या है, मल्टीपल एंट्री फैसिलिटी अवेलेबल की जाएगी जो भी ऊपर प्रोग्राम दिए गए, यानी कि BA general, BCom general, BSc general और बीसीए के लिए। ठीक, this student will be required to complete at least fifty percent of the credit from IGNOU, यानी कि आपको जो भी आपके टोटल क्रेडिट होते हैं, आपके बीए के, अ, जो क्रेडिट होते हैं वो 120 से 132 के बीच में होते हैं, तो उनमें से 50% आपको कम से कम IGNOU के अंदर कंप्लीट करने होंगे। अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि दूसरी यूनिवर्सिटी से आए हैं तो आपको कम से कम 50% क्रेडिट कंप्लीट करने होंगे IGNOU के अंदर।
अगर आप फर्स्ट ईयर आपने कंप्लीट किया हुआ है तो आपको सीधा सेकंड ईयर में एडमिशन मिल जाएगा और आपको भी वही टू प्लस टू दिया जाएगा, यानी कि दो साल का मौका, दो साल आपके सेकंड ईयर और थर्ड ईयर कंप्लीट करने के लिए और दो साल आपको एडिशनल दिए जाएंगे अगर आप किसी सब्जेक्ट में फेल वगैरह हो जाते हैं तो उसको कंप्लीट कवर करने के लिए। ठीक, तो चार साल का आपको मौका दिया जाएगा, उन चार साल के अंदर आपको वो सेकंड ईयर और थर्ड ईयर कंप्लीट करने होंगे। एप्लीकेंट वो have successfully completed under graduate diploma, जिन्होंने डिप्लोमा कंप्लीट किया हुआ है, डिप्लोमा का मतलब दो साल कंप्लीट किया हुआ है बाहर, तो वो सीधा थर्ड ईयर में एंट्री ले सकते हैं। लेकिन जैसा कि बताया गया है कि क्रेडिट ट्रांसफ़र जो होगा वो सिर्फ फिफ्टी परसेंट का ही होगा, बाकी के जो फिफ्टी परसेंट है वो आपको इसके अंदर IGNOU के अंदर कंप्लीट करने होंगे। यानी कि आप जानते हैं कि दो साल के अंदर तो अस्सी से अट्ठासी क्रेडिट हो जाते हैं, एट्टी से एट्टी एट क्रेडिट हो जाते हैं, लेकिन IGNOU जो होगा वो आधे क्रेडिट ही आपको ट्रांसफ़र करने देगा, बाकी के आधे क्रेडिट जो होंगे वो आपको IGNOU के अंदर ही कंप्लीट करने होंगे। Applicant will be required to submit the self attested copy, आपको सबमिट करनी होगी एक सर्टिफिकेट और grade card की। The necessary credit of the UG under graduate certificate diploma will be transfer to the under graduate degree program along with the credit earned subsequently by him. और जो भी आपके क्रेडिट होंगे वो ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे सर्टिफिकेट डिप्लोमा के आपके डिग्री के अंदर, जब आप अपनी डिग्री कंप्लीट कर लेंगे। And applicant seeking lateral entry to second year, second year में अगर आप लेटरल एंट्री ले रहे हैं तो आपको चार साल का मैक्सिमम पीरियड दिया जाएगा। Applicant seeking lateral admission to third year of the program will be given a maximum period of four year. तीसरे साल में अगर आप एडमि-, लेटरल एडमिशन लेंगे IGNOU के अंदर, लेकिन आपने दो साल जो है कंप्लीट किए हैं दूसरे इंस्टीट्यूशन से, यानी कि IGNOU के अंदर नहीं कंप्लीट किए, तो आपको चार साल दिए जाएंगे, जिसमें टू प्लस टू होगा ये भी, क्योंकि जैसा कि मैंने अपनी पिछली जो पॉइंट्स थे उनमें समझाया आपको कि फिफ्टी परसेंट क्रेडिट जो होंगे वो आपको IGNOU के अंदर ही कंप्लीट करने होंगे। Applicants not fulfilling the above requirement will be governed by the extant rule of credit transfer. अगर इनमें से कोई भी रूल जो है आप फुलफिल नहीं कर पाते तो IGNOU का जो रूल है क्रेडिट ट्रांसफ़र का वो अप्लाई होगा और उस हिसाब से आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। स्वयं के कोर्सेज के जो, अ, क्रेडिट्स होते हैं वो भी क्रेडिट ट्रांसफ़र रूल्स के जरिए ही दिए जाएंगे। तो यहाँ पर जो है आपके लिए पूरी यहाँ पर गाइडलाइंस जो है वो बताई गई हैं कि किस तरीके से आपको यहाँ पर मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट दिया जाएगा। अभी इस समय ये BA general, BCom general, BSc general और बीसीए के लिए ही लागू है, आगे और के लिए लागू होता है या नहीं वो देखने वाली बात होगी। और इस तरीके से आपको फर्स्ट ईयर के बाद ही सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा, सेकंड ईयर के बाद डिप्लोमा मिलेगा, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और दूसरा ये कि ये जुलाई 2022 से ही चालू हो रही है, यानी कि यही जो सेशन चल रहा है उसी से ही इसको चालू कर दिया गया है और इसको मंजूरी मिल चुकी है। आप इस पीडीएफ को अगर खुद भी देखना चाहते हैं, खुद डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप मेरे telegram channel chauhan videos YT से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसको खोलिए और वहाँ पर जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है उस पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।